हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हमारे exchange server एनवायरनमेंट में कोई एक यूज़र किसी दूसरे यूज़र के बिहाफ पे मेल्स को कैसे सेंड कर सकता है। ऐसा तभी पॉसिबल हो सकता है अगर हमने mailbox delegation ऑलरेडी कॉन्फ़िगर कर रखा है। तो लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने mailbox delegation को कॉन्फ़िगर किया था। तो अब हम चेक करते हैं अपने क्लाइंट साइड पे जाके। तो देखिए मैं अपने exchange server 2010 के ऊपर आ गया। आप किसी क्लाइंट से भी इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ वेब ब्राउजर्स को यूज़ करना है क्योंकि हम OWA को यूज़ कर रहे हैं, तो हम इस प्रैक्टिकल को इसी server के ऊपर भी परफॉर्म कर सकते हैं। तो मैं एक वेब ब्राउज़र को ओपन करता हूं और यहाँ से आईपी एड्रेस डाल के OWA को सिलेक्ट करता हूं। इसके बाद यूज़र का नाम डालता हूं, उस यूज़र का नाम जिसको हमने send as permission grant की थी टेस्ट यूज़र के ऊपर। तो हमारा यूज़र है परम और इसका पासवर्ड जो था वो पासवर्ड हम यहाँ पे एंटर करेंगे और उसके बाद साइन इन पे क्लिक करेंगे। हम परमवीर सिंह के mailbox में पहुँच गए और नया मैसेज सेंड करने के लिए यहाँ न्यू बटन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे परमवीर सिंह का नाम आ रहा है। हम यहाँ से फ्रॉम ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से किसी भी और यूज़र से अगर हम मेल को सेंड करना चाहते हैं तो अदर ईमेल एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एड्रेस बुक आ जाएगी। जिस यूज़र के बिहाफ पे आप मेल सेंड करना चाहते हैं उसे यहाँ पे डबल क्लिक करें। तो देखिए यहाँ पे फ्रॉम ऑप्शन में टेस्ट लिखा आ रहा है और उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करें। तो देखिए यहाँ पे टेस्ट लिखा आ रहा है। इसके बाद जिसको आप मेल सेंड करना चाहते हैं उसका नाम लिखिए। मान लीजिए हम अनूप दास जी को मेल सेंड करना चाहते हैं और कुछ भी सब्जेक्ट लिखिए। मान लीजिए सब्जेक्ट लिखते हैं फर्स्ट send as message और मैसेज को सेंड करते हैं। देखिए तो देखिए मैसेज हमारा सेंड हो गया है। इसी तरीके से अब हम ट्राई करते हैं एक और मैसेज को सेंड करना परमवीर सिंह के ही अकाउंट से, लेकिन इस बार हम किसी दूसरे यूज़र को सिलेक्ट करते हैं, उस यूज़र को जिसके ऊपर हमने परमवीर सिंह को send as permission असाइन नहीं की है। तो दोबारा से हम यहाँ से फ्रॉम ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और अदर ईमेल ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से किसी भी यूज़र को सिलेक्ट करते हैं। मान लीजिए इस बार हम अनूप दास को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद देखिए फ्रॉम में अनूप दास आपको दिख रहा है। ओके बटन को क्लिक कीजिए और इस बार हम मैसेज सेंड करना चाहते हैं ईशान को। कुछ भी मैसेज का सब्जेक्ट डालिए और कोई कुछ भी बॉडी में लिखिए और उसके बाद मैसेज को सेंड कीजिए। तो देखिए आपको एक एरर मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि you don't have the permissions required to send messages from this mail box. तो बेशक से आप फ्रॉम ऑप्शन से किसी भी mailbox को एड्रेस लिस्ट से सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैसेज आप तभी सेंड कर पाएंगे अगर आपने उस mailbox पे send as permissions में इस यूजर का नाम दिया हुआ है। यानी कि एक यूजर दूसरे यूजर के बिहाफ पे तभी मैसेजेस को सेंड कर पाएगा अगर उस यूजर को ओरिजिनल यूजर के mailbox पे send as permissions granted है। तो हम इसको बंद करते हैं।
तो इस वीडियो में हमने सीखा कि OWA को यूज़ करके हम कैसे किसी दूसरे यूज़र के बिहाफ पे मेल्स को सेंड कर सकते हैं। और हमने ये भी टेस्ट किया कि ऐसा करने के लिए यूज़र के पास ओरिजिनल यूज़र के mailbox पे send as permissions granted होनी चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.